नमस्कार, Vadodara News Network में आपका स्वागत है और हमारे साथ आज खास मेहमान जुड़े हैं हिरण्मय पंड्या, जिन्हें बहुत बड़ी एक जवाबदारी मिली है। भारतीय मजदूर संघ के वो अब अध्यक्ष बन गए हैं और हमारे साथ वो चर्चा करेंगे। फिलहाल जो चर्चा शुरू करने से पहले मैं बता दूं कि इस समय मजदूरों का जो मुद्दा है वो बहुत बड़ा मुद्दा है। लॉकडाउन के बाद और अनलॉक के शुरू होने से पहले तक जो मजदूरों का जो मुद्दा था वो देश में बहुत बड़ा था, चाहे वो उनकी जॉब जाने का मुद्दा हो, चाहे वो पैदल चलने का मुद्दा हो, चाहे अब उनके गांव से फिर से फैक्ट्रियों में लाने का मुद्दा हो, ये सभी मुद्दों को लेकर हम चर्चा करेंगे। हिरण्मय पंड्या अपने साथ हैं। सर, सबसे पहले तो आपको खूब खूब शुभकामना। इतनी बड़ी जवाबदारी, जिस तरह से पता चला है कि vadodara में आप पहले शख्स हो, gujarat में दूसरे शख्स हो, करोड़ों मजदूरों का नेतृत्व करना और इस समय वो भी जब सबसे मुख्य मुद्दा कोरोना में मजदूर है, क्या लग रहा है आपको?
सबसे पहले तो सबको मेरा नमस्कार और जिन्होंने आपने और सबने मेरा अभिनंदन किया है उन सबको भी मेरा बहुत बहुत धन्यवाद। जब मैं यहाँ पहली बार baroda में लौटा तो एयरपोर्ट पर भी मेरे हमारे सभी कार्यकर्ता बंधुओं भगिनियों ने भी स्वागत किया था, इसीलिए उन सब का और बाकी सारे अपने करोड़ कोटि कोटि सब वर्कर्स का मैं अभिनंदन करना चाहता हूँ। और मेरे लिए भी एक सौभाग्य की बात है कि आज इतनी बड़ी जिम्मेवारी एक अध्यक्ष की मेरे सामने आई है और वो भी ऐसे समय में जो चुनौतियों से भरा हुआ है। आपने सही बताया कि ये कोविड नाइन्टीन की जो महामारी है वो महामारी जब से शुरू हुई और ख़ास तौर हम bharat में बात करें तो मार्च बीस से सारा शुरू हुआ और फिर पच्चीस मार्च से हम लोग सब लॉकडाउन के अंदर चले गए और धीरे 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 परिस्थिति पर विकटता आ गई और उनके चलते हुए कई लोगों को तकलीफ़ें हुई है। मैं ये मानता हूँ कि सबको कुछ न कुछ तकलीफ़ हुई है, लेकिन विशेष कर से हमारे मज़दूरों को ज़्यादा हुई है, क्योंकि आप जानते हैं कि मज़दूर की आमदनी एक सीमित मात्रा में होती है और उसके साथ-साथ उसको काम भी सीमित मात्रा में होता है। कई लोगों के पास काम था, कई लोगों के काम नहीं था, फिर भी इन प्रकार से इनकी काम में रहते हुए उनको भी बड़ी दिक्कत आई है। फिर से दोहराता हूँ कि उनके साथ-साथ कई सभी लोगों को ऐसे तकलीफ़ का झेलना पड़ा है, वो भी मैं मानता हूँ, लेकिन इस पर थोड़ा मैं ज़्यादा जोर देने के लिए कोशिश करूँगा। तो आज जब इतनी मात्रा में आई है, उसके पीछे सब लोग ने अपने अपनी तरह से कोशिश किया है, सरकार हो, एम्प्लॉयर या मालिक हो, या मजदूर हो, मजदूर के संगठन हो, इस प्रकार से सबने अपने अपने तरीके से अपने सभी क्षेत्र में बहुत अच्छा प्रभाव कोशिश किया है। फिर भी इस महामारी का प्रभाव इतना हुआ, इसके चलते हुए हम सबको बहुत ही झेलना पड़ा है। जैसे कि अभी हम कहते हैं कि इस दौरान जिसको जो आवश्यकता था, राशन किट वगैरह, भोजन, ये सब भी कई लोगों ने अपने अपने तरीके से पहुंचाया। उसमें भारतीय मजदूर संघ ने भी अपनी तरफ से बहुत सारे ऐसे राशन किट, किचन बना के भोजन परोसना देना, ये सारी चीज़ें भी की है। मैं इनके आंकड़ों में अभी जाना नहीं चाहता, लेकिन फिर भी सब लोगों ने अपने अपने तरीके से किए। ऐसे सरकार की तरफ से भी हुआ है और उसी प्रकार से अपने जो मालिक मैनेजमेंट होता है उनकी तरफ से भी काफ़ी हुआ है। तो इसी प्रकार से चलते हुए और आज और आज जब मेरे पास ये दायित्व आया है और इसीलिए मुझे ज़रा बड़ा चुनौतियों से भरा हुआ लग रहा है, क्योंकि जैसे क्या है कि हम सबको, मज़दूरों को भी खड़ा करना है फिर से, मालिक मैनेजमेंट को भी साथ अपना उद्योग खड़ा हो और इस प्रकार से अपना देश भी खड़ा फिर से कैसे हो, इस प्रकार देखना है। मैं आपको एक बताऊं कि भारतीय मजदूर संघ का एक त्रिसूत्रीय सिद्धांत है जिस पर संगठन सालों से चल रहा है। हम कहते हैं राष्ट्रहित, उद्योग हित और श्रमिक हित। तो राष्ट्रहित भी देखना है, उद्योग हित भी देखना है और श्रमिक का भी हित देखना है। अगर एक बार हमने राष्ट्र का हित देख के कुछ चुनौतियाँ ले ली तो उसमें उद्योग का भी हित आ जाता है। अगर एक बार उद्योग का भी हित हो गया तो फिर उसमें श्रमिक का भी हित आ ही जाता है। और ये मैं मानता हूँ कि जब उद्योग चलता है तो उद्योग में दो बड़े मुख्य लोग रहते हैं, मतलब लोग यानी यानी मतलब दो परिबल मुख्य रहते हैं। जैसे किसी एक रथ पर हम कहते हैं कि दो पहिए होते हैं, एक मजदूर का पहिया, बीजा दूसरा मालिक का, या तो मैनेजमेंट जो भी है, जहाँ बड़े जो है तो वहाँ मैनेजमेंट बोले मालिक। ये दोनों पहिए ठीक से चलेंगे तभी पूरा रथ आगे चलेगा, एक पीछे आगे चलेगा तो रथ नहीं चल पाएगा। तो उसके चलते हुए दोनों को ठीक से चलना ये भी आवश्यक है। अब इस महामारी में इतनी आवश्यकता हो गई है कि मजदूर को उसकी आमदनी चाहिए, मजदूर को उसको रोज़गार चाहिए और उद्योग मालिक को भी उसका उद्योग ठीक से चले, जो छः महीनों से बंद था या कितने समय से बंद था, चालू था, उनको भी चाहिए। अब मेरे जानकारी में है, ध्यान में है कि कई उद्योग इस दौरान भी चले हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं है, और चलना भी चाहिए। उदाहरण के तौर पे फार्मास्यूटिकल्स कंपनी जो दवाइयाँ बनाती है सारी, इन दवाइयाँ बनाती कंपनी, बड़ी कंपनी, छोटी कंपनी, मीडियम स्केल, ये सब लोगों ने अपने उद्योग चलाए हैं और कुछ अच्छी दवाइयाँ हमने अपने देश में भी बिक्री की है, लेकिन देश के बाहर जिनको आवश्यकता थी उनके पास भी गई है।
ऐसे दूसरे है पेट्रोकेमिकल्स उद्योग, तो पेट्रोकेमिकल्स में लगातार ये चलता रहा, प्रोडक्शन वगैरह हुआ। ऐसे तीसरा ऑयल सेक्टर है जिसको हम कहते हैं रिफाइनरी का, यानी मतलब पेट्रोल तेल जो निकल के बाहर आता है उसका शुद्धिकरण करते हुए हम सबको जो मिलता है, ये भी लगातार चलते, तभी तो हम सबको मिला। तो ये सारे जो है कुछ उद्योग इसी तरह से चलते रहे, तो ये चलते रहे तो इसीलिए उनका जीडीपी में भी योगदान रहा, और ये चलते रहे तो उसमें कुछ कमाई भी हुई, प्रोडक्शन भी हुआ, ये सब हुआ, और उनके मजदूर, उनके जो मालिक, ये सबको भी ठीक से रहा। अब कुछ ऐसे उद्योग है वहाँ ये नहीं भी चला है तो मुश्किल आ गई इसे। अब मैं कहूँगा कि छोटे-छोटे उद्योग को भी मुश्किल आती है, तो छोटे-छोटे उद्योगों को पर ज़्यादा मुश्किल आई, जिसको हम आज की तारीख में एमएसएमई के नाम से जानते रहते हैं, माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस ऐसे। तो उसी को चलते हुए भी बड़ा मुश्किल उनको हुआ है, तो उसमें भी कुछ चले हैं, कुछ नहीं चले। जो नहीं चले उनमें भी दो बात आती है कि कुछ अच्छे मालिक एम्प्लॉयर्स की वजह से उन सबको तीन महीने छः महीने तक की तनख्वाह या सैलरी उन मज़दूरों को दी गई है, काम पे लिया नहीं है तो भी, तो ये अच्छी बात हुई है। लेकिन कुछ लोगों को ऐसा भी हुआ है कि उनको तीन महीने छः महीने के अंदर कुछ भी तनख्वाह नहीं मिली है, कुछ भी सैलरी नहीं मिली है, उन लोगों को भी दिक्कत आई है। ये भी हो सकता है कि उस एम्प्लॉयर को भी दिक्कत होगी, उनको भी तकलीफ़ है, इसीलिए उनको भी दिक्कत और ये भी तकलीफ़। अब ये सारी तकलीफ़ में से बाहर आना है हम सबको, इसीलिए हम सबको बड़ा एक चैलेंजिंग टास्क हम सब के लिए है। मैं ये केवल नहीं मानूंगा कि भारतीय मजदूर संघ के लिए ही है, लेकिन भारतीय मजदूर संघ एक उसका अंग बन सकता है इस चैलेंजिंग टास्क को लेने के लिए। सरकार अपने तरीके से गवर्निंग के रूप में कर प्रयत्न कर रही है, स्टेट सरकार भी अपने रूप से प्रयत्न कर रही है, मालिक के उद्योग जो होते हैं वो भी अपने तरीके से प्रयत्न कर रहे हैं, और भारतीय मजदूर संघ जैसे ऐसे दस और केंद्र प्रकार के संगठन हैं वो भी अपने तरीके से प्रयत्न कर रहे हैं, तो उसमें हमारा भी योगदान है। ये मैं मानता हूँ कि bharat देश में भारतीय मजदूर संघ एक नंबर के स्थान पर है, प्रस्तावित है। इतनी बड़ी संख्या में उनके सारा श्रमिकों होने की वजह से उसकी एक विशेष जिम्मेवारी बनती है, और विशेष जिम्मेवारी के नाते उनके पास ये कार्य के लिए सब लोगों की अपेक्षाएं रहती है। कई लोगों के इसे जानकारी इन दौरान मैंने जुटाई है और मैंने कहा है कि हम सब के क्या विचार आते हैं उस विचार को लेके हम करेंगे। और इसी दौरान हम लोगों को लगता है कि करने के लिए बहुत कुछ ऐसी चीज़ें हैं कि जो हम सब इसमें कर सकते हैं। ऐसी एक के बाद एक धीरे-धीरे हम लोग करेंगे, प्रयत्न के रूप में है। जैसे मैं बताता हूँ कि जिनके पास रोज़गार नहीं है उनका रोज़गार फिर से कराना होगा। आप भी समझते होंगे, आपने भी जानकारियाँ ली है, काफ़ी लोग ले रहे हैं। तो जहाँ पर कुछ मालिक को जो है कुछ ऐसे चुने हुए श्रमिक रहते हैं, उनके बिना उनका उद्योग नहीं चल सकता, तो उनको वापस लाया जाए कहीं से भी जो है अपने अपने स्टेट्स में गए ऐसे। जैसे इन दौरान बहुत अच्छा शब्द बहुत चल गया है, माइग्रेंट वर्कर नाम चल रहा है, जिसको हम शायद प्रवासी मजदूर कहते हैं। सही तरीके से वो प्रवासी मजदूर नहीं है, लेकिन मजदूर माइग्रेंट ज़रूर है, अंग्रेजी शब्द लेके चले तो उनमें दो प्रकार रहते हैं, एक सेंडिंग स्टेट्स रहता है, दूसरा रिसीविंग स्टेट्स रहता है। मतलब जिस प्रदेश से वो आता है वो सेंडिंग स्टेट बन जाता है और जहाँ काम करता है वो रिसीविंग स्टेट बन जाता है। तो ऐसे कई स्टेट सेंडिंग है, कई स्टेट रिसीविंग है। तो कई लोग डर के मारे वजह से अपने अपने गांव में, अपने अपने प्रांत में वापस चले गए हैं। तो कुछ लोगों को वो वापस लाना पड़ेगा, क्योंकि पहले पहुंचाना भी ज़रूर था, इतने डरे हुए थे तो उनको पहले अपने गांव, अपने सोसाइटी में, अपने समाज में जाना ज़रूरी है। और अभी वापस भी इसीलिए लेना ज़रूरी है क्योंकि उस उद्योग को थोड़ा आगे बढ़ाना, करना, चलाना ये आवश्यक हो गया है। इसीलिए अब मैं ये कहूँगा कि किस प्रकार से हम लोग इसमें जुटा पाएंगे, सुझाव करेंगे। ऐसे जैसे आपने देखा कि bharat सरकार ने बीच में अपने फाइनेंस मिनिस्टर ने 21 लाख करोड़ रुपए का टोटल पैकेज 5 किस्तों में अलग-अलग प्रकार से दिया है। अलग-अलग लोगों की बात अलग है, लेकिन उसमें मजदूर क्षेत्र के लिए भी दिया है, <clears throat> उसमें एमएसएमई क्षेत्र के लिए भी दिया है, इसी प्रकार से अलग-अलग दिया है। तो ये जो यहाँ मिल रहा है वो एक थोड़ा सा काम कर पाएगा। मैं इसलिए कहता हूँ थोड़ा सा, क्योंकि आज bharat देश में करीब 48 करोड़, 48 करोड़ मजदूर है। उसमें से हम जो कहते हैं 7 से 8 करोड़ मजदूर संगठित क्षेत्र में काम कर रहे हैं। संगठित क्षेत्र यानी मतलब ऑलरेडी पहले से संगठित है। जैसे बड़ी-बड़ी कंपनियां रहती है, पब्लिक सेक्टर्स, प्राइवेट सेक्टर्स के, जिनकी अच्छी है, अच्छी तनख्वाह, अच्छा बोलते, वो लोग 7-8 करोड़ है। और 40 करोड़ ऐसे श्रमिक है जिसको हम असंगठित कहते हैं, जिनको असंगठित में बहुत ऐसे काम है जो उनके पास है और किसी के पास नहीं भी है। और ऐसे नहीं काम यानी मतलब सीजनल जैसा भी काम रहता है, 3 महीना उनके पास काम रहा है, फिर 3 महीना उनके पास काम नहीं भी रहता है। ऐसे लोगों के असंगठित क्षेत्र में काम करते करते ऐसे 40 करोड़ लोग हैं। अब जब इतने सारे लोगों के लिए कुछ देखना करना है, वो एक दिन, 2 दिन, 4 दिन का कार्य नहीं है। और आज दौरान जैसे आईएलओ ने, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन ने अपने प्लेटफॉर्म से वर्ल्ड वाइड डिक्लेयर किया है कि इन दौरान, इस कोरोना के दरमियान करीब 300 करोड़ के जॉब लॉसेस हुए हैं, यानी 300 करोड़ लोग की नौकरियां चली गई है। इसमें bharat भी शामिल है। तो हमारे यहाँ भी इतने काफ़ी लोगों की नौकरियां चली गई है, तो नौकरियां फिर से बहाल करना एक ही बात है। जिनकी नौकरी बहाल हो सकती है ऐसे लोगों को कैसे भी लाके वो बहाल हो सकती है, एक बात है।
दूसरी जिनकी नहीं और फिर से करना तो उसका एक जरिया है। तो हमने सुझाव भी दिया है कि मनरेगा की एक ऐसी स्कीम चल रही है सरकार के द्वारा पहले, तो मनरेगा में जो अभी तक जो कार्य मिलता था वो जो साल में 100 दिन का मिलता था और 100 रुपये का मिलता था, तो उसको बढ़ाना चाहिए, उसको 240 दिन कराना और 240 भी वो कराना। इस प्रकार से उनके पास जहाँ जिस स्टेट में वो रहते हैं उनको इस प्रकार से मिल जाएगा।
सर मैं आपको टोकूंगा, लेकिन अभी जिस तरह से आप बात कर रहे हो, हमें सब कुछ करना है, हमें ये भी पता है कि लॉस है, लेकिन इस समय भारतीय मजदूर संघ सरकार की कुछ नीतियों से भी थोड़ा नाराज़ है, जो अभी कुछ विरोध भी दिखा था।
हाँ जी जी जी।
तो सरकार की जो जो योजनाएं हैं, अभी कुछ जो लेबर रिफॉर्म आ रहे हैं, उसको क्या समस्याएं हैं, कहाँ पर हम कुछ कहाँ पर तकलीफ आ रही है?
जी। बिल्कुल, आपने सही बताया। मैं उसी बिंदु को जोड़ते हुए आगे चलता हूँ। वो जो आपने बताया उसी प्रकार से ये कुछ आजकल जो चल रहा है वो आज चार नए कोड जो आए हैं भारत सरकार के, वो अभी के नहीं है, वो पिछले दो साल से लगातार सभी श्रम संगठनों से वार्ता के रूप में चल रहा है, कंसल्टेशन सारा चल रहा है और उसी के दौरान इसी फलत रूप में इसी बार आया है। और ये चार क्या है मैं आप लोगों को थोड़ा जानकारी दूंगा। उसमें क्या है कि आप विरोध भी क्यों करना और समझें। भारतीय मजदूर संघ ने जो कहा है हमेशा उसका एक सिद्धांत रहा है, रिस्पॉन्सिव कोऑपरेशन। ये प्रकार से हमने हमारे श्रद्धेय दत्तोपंत जी ने ये शब्द पहले से दिया है, इस प्रकार से हम कर रहे हैं। इसका मतलब ये है कि जहाँ आवश्यकता होगी, जिन बिंदुओं पर आवश्यकता होगी, वहाँ हम सरकार हो या दूसरे के साथ संघर्ष करेंगे। और जहाँ जो अच्छी बात आई है श्रमिकों के लिए, जो अच्छी चीज़ें हैं, उसका हम स्वीकार भी करेंगे और उसको बड़े तौर पर हम welcome करेंगे। ये भी बात है, इसी को रिस्पॉन्सिव कोऑपरेशन करते हैं जो ऐसे कि पूरी तरह से नहीं। अब इस चार नए रिफॉर्म्स की बात आ रही है तो भारतीय मजदूर संघ समेत अन्य संगठन भी कितने पुराने अपने कानून है, सत्तर साल सौ साल ऐसे पुराने कानून को लेके भी लोग त्रस्त थे, कुछ उसमें ऐसे प्रावधान थे उससे लेके भी काफ़ी लोग त्रस्त थे। तो सब लोग सुधार चाहते थे, तो सुधार आवश्यक है, लेकिन सुधार इसी मायने में हो कि श्रमिक के ही लिए हो, वो अच्छी बात रहती है। लेकिन एक दूसरा पहलू जो मैंने पहले बताया उद्योग के, तो उद्योगकार भी चाहता है कि उसके पहलू में भी कुछ उसके फलत रूप हो तो वो ही थोड़ा अच्छा रहता है। तो दोनों के साथ वार्ताएं चल रही थी, दोनों के फलक पर चल रहा है, तो कुछ बिंदु उनके पक्ष में जाता है, कुछ बिंदु श्रमिक के पक्ष में आता है। इसी प्रकार से जो बनकर उभर आया है, इस प्रकार से चार कोड आज पार्लियामेंट में पास हो गया है। मेरा ऐसा कहना है कि पहले कुछ तय चल रहा था कि हमारे ऐसे पुराने चवालीस कानून है, 44 उसको सब मिला के चार कोड बनाए गए हैं। लेकिन जब अभी आखिरी बार आया तब चवालीस में से उसमें से उनतीस ऐसे कानून है, उनको जोड़ते हुए चार कोड में प्रस्तावित किया। अब चार कोड में चार अलग है, एक तो मिनिमम वेज के लिए है तो वेज कोड है, दूसरा इंडस्ट्रियल रिलेशंस कोड है, तीसरा occupational safety health and working conditions code है और चौथा सोशल सिक्योरिटी कोड है। ये चारों कोड एक तरफ से भारतीय मजदूर संघ इसको कोड को विरोध नहीं कर रहा, चारों कोड को पूरी तरह से समर्थ करता है। किंतु इसके अंदर जो प्रावधान बनाए हैं, कुछ ऐसे प्रावधान जो श्रमिक विरोधी है, उसको हम बिल्कुल विरोध करते हैं। इसके लिए संघर्ष की आवश्यकता पड़ी तो संघर्ष करेंगे। हम चाहते हैं लगातार कि इसके साथ सरकार के साथ वार्ता हो, वार्ता हो, बातचीत हो और उसके जरिए कुछ रास्ता निकल जाए तो अच्छा है, लेकिन नहीं होगा तो संघर्ष करना आवश्यक रहेगा, क्योंकि श्रमिक विरोधी ऐसे बिंदुओं को हम नहीं स्वीकार सकते। अब क्या अच्छी बात है, जैसे वेज कोड है तो सरकार ने हम सब ने मिलके जो हम सबकी मांग थी कि bharat देश में कहीं पर भी एक सिंगल मिनिमम वेज नहीं है इतने सालों में, तो आज इतने सालों के बाद पूरे भारतवर्ष में एक सिंगल मिनिमम वेज बन रहा है, जिसको नेशनल फ्लोर लेवल पर कहते हैं। तो ये राष्ट्रीय फ्लोर लेवल पर जो बनेगा, रकम उसकी तय की जाएगी, क्योंकि कोड के अंदर रकम तय नहीं करते हैं। अब जब रूल्स बन जाएगा, रूल्स के अंदर ये सारी तय करेंगे तो ये हो जाएगा, तो पूरे भारतवर्ष में सबके लिए एक मिनिमम वेज हो जाएगा। अभी तक क्या था, शेड्यूल एम्प्लॉयमेंट के अंतर्गत चल रहा था, तो ये अच्छे प्रावधान है, इसीलिए हम उसका स्वागत करते हैं, स्वीकार करते हैं। ये हो जाएगा जो मैंने अभी कहा। तो ये चालीस करोड़ असंगठित थी, जो जो लोग श्रमिक है, पुरुष महिला, इन सबको भी एक जैसा मिलेगा। दूसरा ये है, अभी तक ये भी चल रहा था कि महिला को कुछ और मिल रहा है, पुरुष को कुछ और मिल रहा है, तो ये इक्वल रेम्यूनरेशन एक्ट को ध्यान में रखते हुए भी इसके अंदर प्रावधान किए हैं, तो हम सबको ये अच्छा मिले। तो ये अच्छे बिंदु हैं। सोशल सिक्योरिटी कोड में भी हम चाहते थे कि अभी तक bharat में ऐसा कोई कानून नहीं कि कोई भी आदमी सेवानिवृत्त हो जाए तो उसको कुछ न कुछ लाभ मिलना चाहिए। जैसे बाहर के कई देशों में इस प्रकार से है कि सेवानिवृत्त के बाद उसको पीएफ या पेंशन या ग्रेच्युटी, ये हमारे शब्द है, लेकिन अलग देशों में अलग शब्द के हिसाब से कुछ मिलता है, यानी सेवानिवृत्त के बाद उसको कुछ मिलना चाहिए। ये हमारी सबकी मांग है। आज उस कोड के अंदर इसको शामिल किया गया है, लेकिन उसमें भी अभी थोड़ा त्रुटि रह गई है कि सबको किस प्रकार से मिले। हम ये कहते हैं, मैं एक उदाहरण दूंगा, जैसे ऑटो रिक्शा ड्राइवर है, कार ड्राइवर है, ये सब अपने सेल्फ एम्प्लॉयड है, उसका कोई एम्प्लॉयर नहीं है, वो खुद है, लेकिन वो अपने आप को मालिक भी है और अपने आप में मजदूर भी है। हम चाहते थे सोशल सिक्योरिटी कोड में ऐसे सभी लोगों को शामिल किया जाए ताकि वो भी, अगर एक ऑटो रिक्शा वाला होगा, साठ साल के बाद उसकी थोड़ी आयु के कारण वो ऑटो रिक्शा चलाना बंद कर देगा। अब उसको आमदनी कहाँ से मिले, तो कम से कम ये सोशल सिक्योरिटी का प्रावधान हो, जैसे पीएफ के रूप में हो या पेंशन के रूप में हो या ग्रेच्युटी के रूप में, इस प्रकार से उनके प्रावधान में मिलना चाहिए ऐसा। तो ऐसी बात तो हम मानते हैं। जैसे अभी bharat सरकार ने एक अच्छी योजना कुछ महीनों पहले घोषणा की है प्रधानमंत्री योजना इसमें, तो दो तीन बातें ऐसे ऐसे आंगनवाड़ी वर्कर्स जो असंगठित में काम कर रही है महिला, उनके लिए उनके लिए कुछ पचास रुपये से लेके दो सौ रुपये तक का कंट्रीब्यूशन अपना देना होता है, उतना ही कंट्रीब्यूशन सरकार भुगते और आने वाले दिनों में उसके साठ साल के बाद उसको सेवानिवृत्त होने पर मिनिमम कम से कम तीन हज़ार रुपया आज की तारीख का उसका पेंशन मिलेगा। ये एक अच्छी बात आई है। तो वैसे अच्छी बातें सभी के लिए इस प्रकार से होनी है। जब इतना हो जाएगा तो सबको एक प्रावधान के रूप में अच्छा होगा। तो इसीलिए ये दो चीज़ें अच्छी है। अब industrial relation and occupational safety head के अंदर जो कुछ अच्छे प्रावधान हैं उसका स्वागत करते हैं, लेकिन कुछ ऐसे प्रावधान हैं जिसके हम सबके लिए चुनौतियां हैं। जैसे पहले के इसमें क्या था, स्टैंडिंग ऑर्डर सबके लिए लागू था इंडस्ट्रियल रिलेशन कोड में। अब के इसमें जो सुधार कर दिया है तो उसके अंदर ऐसा कहा गया है कि जो थ्रेशोल्ड लिमिट सौ से थी, अब सौ से बढ़ाकर तीन सौ कर दिया है। तो तीन सौ से अधिक वाले जो जो भी उद्योग होंगे उस पर ये मॉडल स्टैंडिंग ऑर्डर्स लागू होना अनिवार्य नहीं रहेगा। हम ये चाहते हैं कि अगर इस तरह से नहीं रहेगा तो कोई भी किसी भी कर्मचारी को कैसे भी करके तुरंत निकाल देगा। जैसे विदेशों में हम कहते हैं हायर एंड फायर इमीडिएटली, यानी कुछ भी उसका कसूर है नहीं है ये देखते न देखते हुए उसको निकाला दिया जाएगा। तो स्टैंडिंग ऑर्डर सबके लिए लागू होना आवश्यक रहता है। एक तरफ से पहले क्या था, बड़े ऑर्गेनाइजेशन के लिए सर्टिफिकेशन ऑफ स्टैंडिंग ऑर्डर्स था, मॉडल स्टैंडिंग के ऊपर कुछ अच्छा होगा तो वो सर्टिफिकेशन, वो भी उसकी लिमिट बढ़ा दी गई है। तो इसीलिए उसमें भी थोड़ी विफलता आएगी, श्रमिक अपनी तरफ से कुछ नहीं कर पाएगा। और जो मैं इस मजदूरों की बात करता हूँ, जो अभी हम बात कर रहे हैं, जैसे माइग्रेंट वर्कर है, छोटे छोटे बहुत छोटे ऐसे, उनके पास तो ये भी नहीं, कहीं पर ये संगठन भी नहीं बना होता है, तो इन लोगों को तो और तकलीफ आएगी। इसीलिए ऐसी तकलीफ ना आनी चाहिए, इसीलिए हम देखते हैं इस प्रकार से करना। दूसरा भी उसमें प्रावधान बनाया है कि तीन सौ से अधिक वाला फैक्ट्री जो होगा उनको ही क्लोज़र के लिए परमिशन चाहिए, बाकी तीन सौ से कम जितने फैक्ट्री रहेगी उनको जब मर्जी चाहे बंद करके चले जाएंगे, वो अपने प्रॉब्लम में नहीं रहेगा। अब ये ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस में करना है तो कुछ अच्छी बात है हम मानते हैं, लेकिन ये तो ईज़ ऑफ क्लोजिंग बिजनेस की बात आ गई, यानी क्लोज क्यों इजी तरह से कराना छोड़ देते आप। और आप चाहेंगे तो इस प्रकार से भी कई लोग आज की तारीख में करते हैं, वैसे भी करेंगे, उसके पास तीन कंपनी अलग बना देंगे, तीन सौ काम जरूर रखेंगे लेकिन सौ सौ वाली तीन बना देगा, और इसीलिए तीनों कंपनियां के कभी भी एक दूसरे के बंद कर सकते हैं इसे। तो ऐसे प्रावधान जो आते हैं, फिर हम चाहते हैं कि वर्किंग आवर्स के भी प्रावधान अपनी अपनी तरह से ठीक रहना है। जैसे gujarat सरकार ने बीच में आठ घंटे से बढ़ाकर बारह घंटे कर दिए थे, ये एक उचित नहीं है। आप काम अगर ज़रूरत है लेना चाहिए तो उसका ओवर टाइम डबल भुगतान करना आवश्यक रहता है, लेकिन नहीं किया। लेकिन सौभाग्य से अच्छा हुआ कि सुप्रीम कोर्ट में ये केस दाखिल किया गया और सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट दिया है बहुत अच्छा कि gujarat सरकार को ये नहीं करना चाहिए था और जिसका ज़्यादा काम करा तो ओवर टाइम भुगतान कराना ही पड़ेगा इस प्रकार। तो ये वर्किंग आवर्स की भी बात उसमें आती है। ये सारी चीज़ों जो होती है उसका हम लोग को विरोध करना। एक और बात ऑक्यूपेशनल सेफ्टी का जो है उसके पर बिंदु ध्यान आकर्षित करना चाहता हूँ, क्योंकि सेफ्टी मजदूरों की भी आवश्यक रहती है, उद्योग की भी इतना ही सेफ्टी आवश्यक है, उतना भी उसकी आवश्यक है। अब आज की तारीख में उनको ये मजदूर को साधन कौन देगा, किस प्रकार से लाएगा? जैसे हम देखते हैं कॉन्ट्रैक्ट पर जो कॉन्ट्रैक्ट काम करने वाले आते हैं, ठेके पर मजदूर, तो ठेकेदार भी उसको साधन नहीं देता है और प्रिंसिपल एम्प्लॉयर भी उसको नहीं देता, और कभी कोई देता है तो टूटा फूटा फटा हुआ इस प्रकार से मिलता है। आप लोग ने भी देखा है, कई जगह हम लोग ने महसूस किया है। तो इसी प्रकार से न हो, उसके लिए कुछ साधन संपन्न उपलब्ध कराया जाए। और आज देश में हमने देखा है, पिछले, हम आगे की बात ना करें तो अभी पिछले 15-20 साल में भी हमारे यहाँ इतने बड़े एक्सीडेंट्स इतने बड़े हो रहे हैं, तो इन एक्सीडेंट्स को कंट्रोल करना भी हमारी जिम्मेवारी होती है। और अभी भी सरकार जो दूसरा लाई है उसका पहलू होता है कि पर्यावरण प्रदूषण के लिए, तो अभी ई आई ए ला रही है तो अच्छी बात है, हम उसको मानते हैं, एनवायरनमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट ये कानून के तहत, लेकिन इसके अंदर भी प्रावधान ये करना कि उद्योग को गंदे नाले और बाहर खुले में पानी, प्रदूषित पानी छोड़ना ये आवश्यक नहीं रहता है। इफ्लुएंट ट्रीटमेंट के जरिए इस प्रकार से करें, ऐसे प्रावधान लगाना चाहिए। ऐसे हमारी समझ में जो आता है वैसे सुझाव काफ़ी दिए हैं, इस तरह से बातचीत चल रही है, इसे करना चाहिए। तो ऐसे प्रावधान जो है, इस प्रावधानों का हम विरोध कर रहे हैं, उसका विरोध करना आवश्यक है और हम सभी से मिलकर कहेंगे कि इस प्रावधानों का आइए हम सब विरोध करेंगे और जो अच्छी बात है उसको स्वीकार करेंगे। इतना ही हम सबको संदेश देते हैं, बात करते हैं।
सर, एक और भी बात है कि जो अभी की जो सरकार है वो अपनी नई नीतियों की तरफ जा रही है और जो सरकारी कंपनियों को जो प्राइवेटाइजेशन में सेल कर रही हैं, उसको लेकर मजदूर संघ के क्या विचार हैं?
हाँ, उसको भी सही बताया आपने कि प्राइवेटाइजेशन केवल सरकार के मन में एक ही शब्द है मन में, ये विकल्प हर चीज़ के लिए अच्छा नहीं है। कुछ चीज़ के लिए अच्छा हो सकता है लेकिन हर चीज़ के लिए नहीं है। जैसे क्या है, एक ही दवा हर दर्द की दवा नहीं बन सकती है, तो हर दर्द की दवा अलग-अलग हो सकती है। इस प्रकार से प्राइवेटाइजेशन हर चीज़ में करना आवश्यक नहीं है। अब ये दो बिंदु पर मैं ध्यान देता हूँ, बाकी बहुत कुछ है। जैसे रेलवे और डिफेंस में इस प्रकार से सरकार ने कहा हम प्राइवेटाइजेशन, नाम थोड़ा अलग है, जैसे रेलवे में उनको प्राइवेटाइज करते हैं और डिफेंस में कॉरपोरेटाइजेशन बोलते हैं, निगमीकरण और इधर निजीकरण, ऐसे दोनों वैसे एक ही बात है। <clears throat> मैं ये कहता हूँ कि रेलवे को इस तरह से प्राइवेटाइज इसीलिए नहीं करना, दो तरीके, मजदूरों को तकलीफ होगी वो तो है, लेकिन उसकी चर्चा, लेकिन आम आदमी को, हम bharat के नागरिक को भी तकलीफ होगी और bharat सरकार को भी वो तकलीफ होगी। आज आप देखिए कोविड में ही हमको पता चल गया <clears throat> पिछले छः महीने में जब कोविड नाइन्टीन चल रहा था, कोई भी प्राइवेट ट्रांसपोर्टर ऑपरेट करने के लिए तैयार नहीं था माल पहुंचाने के लिए। bharat सरकार के पास अपनी रेल सुविधाएं थी, तो उन्होंने रेल के जो हम गुड्स ट्रेन कहते हैं, वो गुड्स ट्रेन पूरे भारतवर्ष में चली है, उसकी आमदनी मिली न मिली वो कुछ नहीं देखा, लेकिन bharat के सबको पहुंचाया गया, तब हम लोग थोड़ा ठीक-ठाक रहे। तो ऐसी सिचुएशन में हम सब परेशान हो जाएंगे, ऐसा मेरा मानना है।
दूसरा, अगर इस प्रकार से आप पहले से कई चीज़ों के प्राइवेटाइज कर चुके हैं, आईआरसीटीसी को दे चुके हैं, खाने का कॉन्ट्रैक्ट दे चुके हैं, सफाई का कॉन्ट्रैक्ट दे चुके हैं, लेकिन अभी ऑपरेशंस पार्ट में भी दे देंगे तो आज क्या है कि bharat सरकार जो भी है रेल चलाता है, कहीं पर उसको आमदनी ठीक नहीं मिलती, यानी पैसेंजर्स ठीक नहीं मिलते हैं तो भी वो चलाती है। क्या हम मानते हैं या सरकार ये गारंटी लेती है कि अगर छोटे गांव से लेके बड़े शहर तक जो ट्रेन आज लाते हैं उसको नहीं मिलेगा पैसेंजर तो वो प्राइवेट वाला चलाएगा क्या? मुझे लगता है शायद वो प्राइवेट वाला नहीं चलाएगा। जैसे आज का हमारा अनुभव है, लग्जरी बसेस प्राइवेट चलती है और स्टेट ट्रांसपोर्ट बस चलती है, तो स्टेट ट्रांसपोर्ट की बस हर गांव तक पहुंचती है, जबकि प्राइवेट लग्जरी बस हर गांव में नहीं जाती। उसको जहां पैसेंजर्स ज़्यादा मिलता है उसी समय वो ऑपरेट करता है, नहीं तो नहीं करता। तो ऐसा भविष्य में इसका भी हो सकता है। इसलिए सारे नागरिक को ये समझना है, सबको समझना है कि ये सुविधा से असुविधा में तब्दील हो जाएगा। शुरू में हमको थोड़ा सुविधा अच्छा दिखेगा, लेकिन सबको फिर नहीं दिखेगा। तो अगर ट्रेन की सुविधा ही बंद हो जाएगी तो बेचारा सारा गाँव डिटैच हो जाएगा। जो शहर से आज अटैच हो गया है तो वो धीरे धीरे डिटैच हो गया और एक दूसरे के ट्रांसपोर्ट। ये एक रेलवे का। दूसरा डिफेंस में मैं बात करता हूँ कि डिफेंस में भी पूरी तरह से कॉरपोरेटाइजेशन को हो या प्राइवेटाइजेशन करना आवश्यक नहीं है। एम्प्लॉयज़ की तकलीफ होगी वो तो है, लेकिन उसके अलावा हम सबको भी है। अब आप मान लो कल bharat चीन का युद्ध छेड़ जाता है और आपने प्राइवेट लोगों को ऑर्डिनेंस फैक्ट्री अपनी जो बना के प्राइवेट कर दी, कॉर्पोरेट कर दिया, और उसको कोई बाहर का विदेशी आदमी उसका कोई एक हज़ार करोड़ रुपया दे देगा, वो बोलेगी तुम्हें उत्पादन नहीं करना, इतना ही करना है, तुम कितना कमाते हो साल भर, तो इतना, तो आपको ज़्यादा मैं दे दूंगा, लेकिन उसका उत्पादन नहीं करना। अब उसका जो वेपन्स का वगैरह उत्पादन हमारे यहाँ गोलियों का जो भी होगा नहीं होगा, तो बॉर्डर तक हम लोग नहीं पहुँचा पाएंगे। और आज तक बॉर्डर पर भी हमारे स्पेशल गुड्स ट्रेन के जरिए ये सारा सामान हम लोग पहुंचाते हैं, तो ये सारे प्राइवेट में ये कुछ भी हो सकता है, ऐसा मान के चलिए। तो जब युद्ध का समय आएगा तो देश कहीं ना कहीं परिस्थिति में विफल हो जाएगा, ये हमारा मानना है। इसीलिए हम कहते हैं कि इसमें इस प्रकार से न दिया जाए। बाकी तर्क अलग तरीके से दिया जाता है। कई लोग को ये तर्क पसंद है कि सरकारी क्षेत्र में काम करने वाले कई बाबू लोग ठीक से काम नहीं करते, प्राइवेट में इसलिए ठीक से काम करेंगे, इसीलिए ये तर्क थोड़ा गलत है और इसीलिए ये प्राइवेटाइज कर रहे हैं, तो ये गलत तर्क है। इससे अधिक मात्रा में फ़ायदा होगा, ये भी तर्क गलत है, क्योंकि इसका भी उदाहरण मैं आपसे दे सकता हूँ कि कहाँ प्राइवेट था और कहाँ पब्लिक सेक्टर से प्राइवेट किया, तो उसमें क्या आज की तारीख में अंतर आया, ये आप देख लीजिए। हमें प्राइवेटाइज से उससे मतलब नहीं, क्योंकि अगर bharat के अंदर ही होता है तो ये सबसे बड़े पहली अच्छी बात है, लेकिन विदेशी मुद्रा आएगी, विदेशी आएंगे लोग तो हमारे देश के लिए नहीं आएंगे, वो अपने देश के हिसाब से अपने फ़ायदे के लिए सोचेंगे, bharat के लिए नहीं सोचेंगे। इसीलिए भी इन दोनों का इस प्रकार से प्राइवेटाइजेशन करते हैं, ये उचित नहीं है।
सर, एक बात ये भी है कि जो सरकार का कहना ये भी है कि जो बाहर से जो एफडीआई आएगी, जो बाहर से इन्वेस्टर आएंगे, वो ये सोचकर नहीं आ रहे हैं कि हिंदुस्तान में यदि मैं इन्वेस्ट करूंगा, कंपनी डालूंगा तो वहाँ यूनियन है और वो हमें हमारे डिसीजन से काम नहीं करने देंगे, तो इसीलिए बाहर से इन्वेस्टमेंट नहीं आ रहा है। तो रू-, यूनियन जो आपके हैं वो रुकावट है कहीं ना कहीं?
बिल्कुल नहीं, ये हम लोगों के लिए गलत तर्क फैलाया जा रहा है। तर्क सही है लेकिन गलत फैलाया जा रहा है। ये हो सकता है, हम भी देखें कई बार कि छोटे-छोटे स्थान पर कहीं कुछ यूनियन का थोड़ा प्रभाव ज़्यादा रहने की वजह से ऐसा है और वो हमको दिखाते हैं। आप यही मान के चलिए कि जो बाहर की जो विदेश की कंपनी जो है, तो विदेशों में, क्योंकि मैं आईएलओ में गया हूँ, हर देश में श्रमिक संगठन है और वहाँ पर भी वो जो काम करते हैं वहीं पर भी श्रमिक संगठन है। अब जब ये बात करेंगे तो बोलेंगे नहीं उनके श्रमिक संगठन अच्छे हैं। देखिए, मतलब इस प्रकार से थोड़ा अलग अलग, तो यहाँ पर भी लोग अच्छे हैं ऐसा नहीं है, लेकिन श्रमिक संगठन हर देश में है, इसलिए हमारे देश में भी है। प्रावधान उसके अच्छे करिए ना आप, तो कोई चिंता नहीं है। और जो आने वाला है उससे बहुत कुछ इसमें चिंता नहीं है। कुछ एक दो को ऐसी चिंता रहती है, ये भी मैं मानता हूँ, लेकिन क्या है, उन्होंने भी जहाँ जहाँ आज की तारीख में उद्योग चलाए हैं वहाँ श्रमिक संगठन भी है और वहाँ अच्छा पे करते हैं। जैसे दो तीन मैं बड़े डेवलप कंट्रीज़ के एग्जाम्पल देता हूँ, वो हमारे यहाँ वो तर्क में नहीं उठाते। जैसे यूरोप कंट्रीज़ है, अमेरिका है, कनाडा है, उनके वाली जो बड़ी कंपनियाँ हैं उनके उधर वहाँ पर वो मिनिमम वेज कितना अच्छा देते हैं, तो यहाँ देने में क्या तकलीफ है वो? तो वो उद्योगकार को तकलीफ नहीं है, जो तकलीफ है हमारे ही कुछ लोगों को, इसीलिए तकलीफ हम लोगों को तर्क अलग से देते हैं। अच्छा, वहाँ पर भी वो लोग के पास ऐसा रहता है कि जो सोशल सिक्योरिटी जो मैं बता रहा था अभी, वो सारी सुविधाएं उनको है। अब ये सारी सुविधाएं वो वहाँ दे रहे हैं तो कोई तकलीफ का विषय नहीं, तो यहाँ पर भी है। जैसे आज की तारीख में मैं बताऊँ कि हमारे पास इतने बड़े बड़े अच्छे पब्लिक सेक्टर है जिनके पास उनके श्रमिकों को अच्छी सुविधा मिल रही है, तो वहाँ कोई विवाद नहीं होता है, कोई संघर्ष नहीं होता है। आपने भी जैसे बड़े बड़े नाम दूंगा, जैसे ओएनजीसी है, बड़ा पब्लिक सेक्टर उद्योग है, उसमें इतनी अच्छी तनख्वाह, इतनी अच्छी सुविधा, ये सारा मिल रहा है। आप पिछले रिकॉर्ड डाके मुझे बताइए कि उसमें वहाँ कितनी बार हड़तालें हुई, कितनी बार मुश्किल हुई, नहीं होती है, क्योंकि सब लोग को संतुष्टि आ जाती है थोड़ा। लेकिन जहाँ नहीं है वहाँ संघर्ष होता है, इसीलिए तो आप यूँ करें। अच्छा, ये भी मैं बताता हूँ कि आपने ये तो पहले से भी खोल के रखा है, कुछ कुछ सुविधाएं दी है, तो भी आपके पास कितनी ऐसी कंपनियाँ जो बाहर के लोग आए कि आपको सुविधा देके गए। बहुत साल पहले आप लोग ने सुना होगा कि कारगिल करके एक उद्योगकार था ऑस्ट्रेलिया का, उसने आके अपना नमक का डालना का सोचा था, लेकिन काफ़ी तरफ से वो सब कुछ देने के लिए तैयार था, हमारे ही लोग मना कर रहे थे, और तब जब नहीं दिया तब हमारे ऊपर ये आया। और बहुत साल पहले हमने, मैं नहीं कहना चाहता हूँ, लेकिन ईस्ट इंडिया कंपनी जो आई थी वो पहली बार इसी प्रकार से आई थी। हम लोग को धीरे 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 डिवाइड करते हुए उन लोगों ने ये किया। मैं यही चाहता हूँ कि भाई श्रमिक को आप देने में क्या तकलीफ़ है, आपके कुछ भी कसूर है वो बताइए, और जहाँ पर कुछ सरकारी एडमिनिस्ट्रेशन है उसको आप थोड़ा टाइट करिए, उसको वजह है कि वो किया जा सकता है, ऐसा कुछ नहीं, उसके प्रावधान ठीक से करिए, दोनों तरफ से अच्छे होते हैं तो ये सारा हो जाए। इसलिए एफडीआई जितना ज़्यादा दोगे, यानी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, वो हमारे देश में लेके नहीं जाएगा। मैं ये नहीं कहता हूँ कि आप पिछले आंकड़े उठा के देखिए, उन्नीस सौ निन्यानवे, दो हज़ार, दो हज़ार, दो हज़ार एक में जितने एफडीआई दिया है उन सारे लोगों ने भारत देश से कितनी कमाई करते हुए बाहर लेके गए, कितने करोड़ रुपए गए। अगर ये यहाँ रहते तो इन सारे हमारे मजदूरों को भी काम आते, हमारे अफसरों को काम आते, हमारी सरकार के लिए काम आते, लेकिन ये सारे पैसे सीधे बाहर गए, हम इनकी छूट देते हैं। तो ये नहीं देना, हमारा ये कहना है। और बाकी बाहर की कंपनियां देने के लिए तैयार है, हमारे लोग ही मना करते हैं, तो ये नहीं होना चाहिए, मेरा ऐसा कहना है। बाकी इस प्रकार से ठीक से अगर है, और हम लोग ये भी चाहते हैं जो चीज़ मैं नहीं बना पा रहा हूँ, जो चीज़ मेरे बस में नहीं है भारत में, तो उसका मैं बाहर से ला सकता हूँ, लाना ही पड़ेगा, कोई रास्ता नहीं मेरे पास, वो करना है। लेकिन जो चीज़ मैं बना सकता हूँ, अब छोटी सी पीन मैं सत्तर साल में भारत में इतना अपने आप में हो गया आत्मनिर्भर कि मैं बना सकता हूँ, तो फिर वो मैं बाहर से क्यों लाना? मेरे ही लोगों के लिए बनना चाहिए, मेरे ही लोगों के लिए करना चाहिए, वो खुद कमाए और अच्छी तरह से कर रहे हैं, तो उसमें कहाँ वो ईज़ करेंगे।
सर, देश में एक माहौल ये भी है, हर जगह जहाँ भी मैं जाता हूँ, ये मेरा आखिरी सवाल है, तो ये काफ़ी बार मैंने देखा है कि स्थानीय युवाओं को रोजगार, यदि रोजगार आता है लेकिन वो स्थानीय लोगों को नहीं मिलता है, बाहर से लोग आके काम करते हैं।
जी। करेक्ट।
वो हो सकता है कि वो हमारे देश के ही हैं, हमारे राज्य के ही हैं, लेकिन वो जो स्थानीय जो लोग हैं वो ना नाराज़ रहते हैं।
जी।
कंपनी मालिकों का कहना है कि जो स्थानीय लोग होते हैं वो वहाँ पर अपना यूनियन खड़ा कर देते हैं और इसी वजह से वो लोग बाहर के लोग को जॉब देते हैं। तो इन दोनों की जो दूरियां हैं या अविश्वास है या रुकावट है, किस तरह दूर की जाए?
ये बहुत अच्छा है और मैं हम भी चाहते, सब लोग चाहते हैं कि देखिए युवाओं को कार्य मिलना ही चाहिए। वैसे हम तो ये कहते हैं हर हाथों के लिए काम, ये एक शब्द लगाया है, जितने हाथ बने उसको काम मिलना ही चाहिए। तो वो अगर हम लोग कर लेते तो हमारे यहाँ बहुत संभावनाएं हैं और उसके, लेकिन तर्क अलग लिया जाता है और इस प्रकार से तर्क हमारे देश में फैलाया जा रहा है कि हम सबको ये ठीक नहीं लगता है। आपकी बात सही है। अब स्थानीय स्तर पर सरकार ने, कुछ सरकारों ने अपने तरीके से कानून बनाया है। जैसे अगर gujarat की बात करूँ तो gujarat में कहा है कि स्थानीय स्तर से आपको पचासी प्रतिशत, एटी फाइव परसेंटेज आपको भर्ती करनी है। लेकिन ये जो हमारे एम्प्लॉयर्स ग्रुप होते हैं, सरकार के कुछ अधिकारियों के साथ मिलकर उसका किसी भी तरह कंप्लायंस दिखा देते हैं और फिर पचास पचासी प्रतिशत नहीं होता है जो हम केवल जानते हैं। लेकिन तो कैसे ये हो गया? बाकी स्थानीय स्तर से लिया जाना चाहिए, ऐसा ऐसा हर चीज़ के लिए है, कई प्रांतों में इस प्रकार से है, लेकिन इस प्रकार से नहीं हो रहा है। इसको तो इसको कहते कानून जहाँ बना है वहाँ एनफोर्समेंट कराना आवश्यक है।
फिर जैसे हम कहते हैं कि जितने जितने युवा है, जितने पढ़े लिखे अच्छे हैं, उनके लिए रोजगार की जो हमने योजना बनाई है, तो आप क्यों उनको पहले प्राधान्य नहीं देते? जैसे एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज बनाया है तो एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज थ्रू पहले मंगाया जाए तो लोकल जो है वो उसी को जाम मिलेगा। जैसे मनरेगा में हमने वही कहा कि उसके लिए जो गाँव में रहता है उसी गाँव के आदमी को वो पहले काम दो आप, वो देने का मतलब ही है गारंटेड रूरल एक्ट के अंदर वही बनाया कि रोजगार देना लोकल, तो वो सारा है ही और हम उसका थोड़ा इम्प्लीमेंटेशन एनफोर्समेंट कराना आवश्यक है और ये कर जाएगा तो बहुत अच्छा मिलेगा। अब दूसरी बात उसके अंदर जुड़ी हुई मैं कहता हूँ कि युवाओं को रोजगार नहीं, नए रोजगार के प्राधान्य हम सबके पास सम्मुख है, लेकिन हम उसको नहीं करना चाहते क्योंकि तर्क अलग जाता है। अब आप कहते हैं यूनियन के माध्यम से, अब यूनियन और युवाओं का उसका कोई मतलब नहीं, लेना देना नहीं। यूनियन के तो सदस्यता जो लोग नौकरी में है वो सारे हैं, उसमें युवा भी हो सकते हैं, बुजुर्ग भी हो सकते हैं, आयु का कोई सीमा नहीं रहता है उसमें। लेकिन इनका तर्क है और आपने आंकड़े देखे होंगे, मैं नहीं कहता हूँ, लेकिन ये जो सरकार ने अपने अपने आंकड़े घोषित करते हैं कि यूनियनों की वजह से कितनी बार हड़तालें हुई और ये सारा प्रोडक्शन विफल हुआ, तो केवल हंड्रेड परसेंट जो भी आते हैं उसमें से केवल डेढ़ प्रतिशत उन्होंने ही बताया है कि यूनियनों की वजह से या यूनियन की हड़ताल की वजह से, आंदोलन की वजह से ऐसे सारे हुए हैं। और लॉकआउट की वजह से कितना, तो लॉकआउट मैनेजमेंट करती है या मालिक करता है, उनका आंकड़ा ज़्यादा है। और मिसमैनेजमेंट जो कहते हैं हम, मिसमैनेजमेंट बड़ा होता है, लेकिन हमारे देश में मिसमैनेजमेंट जो हो रहा है उसको दिखाया कम जा रहा है, तो मिसमैनेजमेंट की वजह से ही सारा हो रहा है। अब पब्लिक सेक्टर जब पहले डाला जाता है तब इसमें कहते हैं हम लोग नो प्रॉफिट नो लॉस के हिसाब से चलाना, केवल रोजगार देना ये है। और जब आगे चल के पड़ जाते हैं तब इसमें बहुत बड़ा मिसमैनेजमेंट हो जाता है, उसकी वजह से उनका सब रोकने के लिए, बात दबाने के लिए सारा यूनियन के ऊपर डाला जाता है, थोपा जाता है कि इस प्रकार से किए है। मैं ये मानता हूँ कुछ जगह पर हुआ होगा, तो जैसे वो डेढ़ प्रतिशत में आता है, आप डेढ़ प्रतिशत को इसे हल्ला क्यों करते हैं? जो नाइन्टी प्रतिशत बात है उस पर सोचिए, उस पर अच्छा कीजिए। तो जहाँ अच्छी बात है वहाँ अच्छी ही है। और हमारे यहाँ देखिए आप लोग कितने अच्छे युवाओं को रोजगार ना देते हुए, फिर आपने भी देखा, हमने भी सोचा है, कहीं बाहर के देश में चला जाता है और बाहर उसको आराम से वो रोजगार मिल जाता है, तो ऐसा रोजगार हम क्यों यहाँ ना दें? कुछ अच्छा इनोवेशन होता है तो हमारे यहाँ रिसर्च के लिए प्रावधान नहीं रखा है कि ऐसे युवाओं को अपना अपना युवा शक्ति बाहर निकालने के लिए ऐसे रिसर्च प्रावधान में भी दिया जाए, तो ऐसे प्रावधान बना सकते हैं, ऐसे योगदान है सबका, तो वो अच्छी तरह से किया जा सकता है, लेकिन वो नहीं हो रहा है और दूसरे बिंदुओं की तरफ हम आकर्षित कर लेते हैं, लोगों को गुमराह कर लेते हैं, इसकी वजह से सारा बिंदु हुआ है। लेकिन मुझे लगता है कि इस प्रकार से युवाओं के लिए अभी भी बहुत तेजस्विता अपने पास उभरी है और नई जो चीज़ें आती है कि अपना एंटरप्रेन्योर खड़ा करने की ताकत है, तो कुछ लोग इस प्रकार से कर रहे हैं, बहुत ऐसे लोग हैं इस प्रकार से करेंगे, इतना पूरा विश्वास है। इससे कोई श्रमिक संगठन के साथ लेना देना नहीं है, लेकिन उनकी रोजगार की योजना अगर आप बना के उनको देंगे तो अपने आप लोग उभर कर बाहर आ जाए।
खूब खूब धन्यवाद हमसे बात करने के लिए और ये जानकारी देने के लिए। ये थे हिरण्मय पंड्या, और जो हमसे अब बात कर रहे थे, भारतीय मजदूर संघ के अभी अध्यक्ष बने और काफ़ी उनकी जवाबदारी बढ़ गई है और उनके पास काफ़ी सारे आइडियाज़ भी हैं जो क्या हम कर सकते हैं। और इस समय पूरा देश जब ये कोरोना महामारी में जूझ रहा है तब जितने भी मजदूर संगठन है, चाहे वो संगठित हो चाहे असंगठित हो, उन सबको लेकर देश फिर से आगे बढ़ेगा। सरकार भी साथ देगी और सरकार की जो कमियां हैं, सरकार की जो विचारधारा और इनकी विचारधारा जहाँ नहीं मिलती है, उन्हों भी उन, उन्हें भी बातचीत के जरिए दुरुस्त किया जाएगा और आने वाला समय हम सब के लिए बेहतर होगा, यही कामना करते हैं।